Hello students, welcome again to my channel SandeepJainClasses। आज हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश लिटरेचर की टेक्स्ट बुक प्रूडेंस के शॉर्ट स्टोरीज सेक्शन में fourth chapter Eveline by James Joyce की स्टडी करेंगे। इसकी स्टडी के अंतर्गत हम इसका इंट्रोडक्शन समझेंगे, इसकी डिटेल्ड समरी हिंदी भाषा में समझेंगे और इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भी डील करेंगे। एवलिन इस शॉर्ट स्टोरी के राइटर हैं James Joyce. James Joyce एक आयरिश नॉवलिस्ट और पोइट थे और 20वीं शताब्दी के सबसे प्रभावशाली और सेलिब्रेटेड लेखकों में से एक थे। ये कहानी एवलिन एक ऐसी युवती के बारे में है जो अपने पिता के अत्याचारों और अपनी माँ की मृत्यु के पश्चात उस पर लादी गई भारी भरकम पारिवारिक जिम्मेदारियों से मुक्त होने की इच्छा रखती है। वह एक सुखी जीवन यापन करना चाहती है और इस हेतु घर से भाग जाना चाहती है, लेकिन जब उसे इसका मौका मिलता है तो वो ऐसा कदम उठा नहीं पाती है और इस प्रकार प्राप्त होने वाली स्वतंत्रता का त्याग कर देती है। आइए हम इस कहानी का सारांश समझते हैं और इसके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर डील करते हैं। खिड़की में धूल सने पर्दों के सहारे सिर टिकाए एवलिन सामने सड़क पर पसरती शाम को निहार रही थी। आज वह नॉस्टैल्जिक हो रही थी। अतीत की यादें रह रहकर उसके मस्तिष्क में कौंध रही थी। सामने की तरफ जहां नए लाल मकान बन गए हैं, वहां कभी एक मैदान हुआ करता था तथा गली के सारे बच्चे डिवाइंस, वाटर्स, डंस, क्योग, छोटी बालिका क्योग जो दिव्यांग थी, एवलिन और उसके भाई बहन यहाँ खेला करते थे। एवलिन का बड़ा भाई अर्नेस्ट उम्र में उन सबसे ज़्यादा बड़ा होने से उनके साथ नहीं खेलता था। एवलिन के पिताजी को उन बच्चों का वहाँ खेलना बिल्कुल भी पसंद नहीं था और वे ब्लैकथॉर्न की छड़ी लेकर उनके पीछे भागा करते थे, उन्हें धमकाया करते थे। ज़्यादातर क्योक, वो छोटी सी दिव्यांग बालिका, वो उनके पिताजी के आने का ध्यान रखा करती थी और उन्हें देखते ही पहले ही आवाज़ लगाकर सबको सचेत कर दिया करती थी। वे बचपन के प्रसन्नतादायक दिन थे। उसके पिताजी उन दिनों इतने बुरे नहीं थे और उन दिनों उसकी माँ भी जीवित थी। इन बातों को बहुत समय बीत गया था और वह उसके वह उसके भाई बहन सब बड़े हो गए थे। उसकी माँ मर चुकी थी। उसके साथ खेलने वाला टीजी डन भी मर चुका था। वोटर्स परिवार भी आयरलैंड से वापस इंग्लैंड जा चुका था।
और आज वह भी दूसरों की तरह इस घर को छोड़कर जा रही थी। उसने निश्चय कर लिया था वो इस घर को छोड़कर भाग जाना चाह रही थी। ये घर जिसकी वस्तुओं की वह सप्ताह में एक बार ही डस्टिंग कर पाती थी, इससे पूर्व इससे अलग होने की उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी। टूटे हुए हारमोनियम के ऊपर दीवार पर टंगी एक पादरी की पीली पड़ती फोटो को देखकर वह सोच रही थी कि इतने वर्षों में भी उसे उनका नाम नहीं पता चला, उस पादरी का नाम पता नहीं चला जो उनके पिताजी के स्कूल के समय के मित्र थे और अब मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया चले गए थे। पिताजी कोई भी व्यक्ति जो घर में आता उसको दिखाते हुए इस बारे में जिक्र किया करते थे। वह आज विचार कर रही थी कि घर को छोड़ना या घर में ही रहना, इन दोनों में से क्या ज़्यादा बुद्धिमत्तापूर्ण था। वह तुलना कर रही थी कि क्या मैं घर छोड़ के चली जाऊं वो ज़्यादा अच्छा है या इस घर में रहूं वो ज़्यादा अच्छा है। एक तरफ जो भी हो उसे अपने घर में रहने, खाने पीने का आराम था, जिसे वो अपने जीवन में जानती थी, वे सब लोग उसके साथ थे। हालांकि उसे घर में और स्टोर में जहाँ वह नौकरी करती थी, दोनों जगह अत्यधिक काम करना पड़ता था। घर में भी सारा काम उसी के जिम्मे था, स्टोर में भी उसे बहुत काम करना पड़ता था। वो सोच रही थी कि जब स्टोर में सबको पता चलेगा कि वह किसी के साथ भाग गई है तो वे सब क्या सोचेंगे, वे उसे मूर्ख समझेंगे। उसकी जगह किसी अन्य को रख लिया जाएगा, विज्ञापन निकाला जाएगा और कोई अन्य उसकी जगह नौकरी करेगा। मिस गवन जैसी महिलाएं जो हैं, जो अपने आप को उससे ज़्यादा सुपीरियर मानती थी, वे तो अत्यधिक खुश होंगी। और दूसरी तरफ अनजान शहर में नए मकान में इस प्रकार का वातावरण नहीं होगा जहाँ वह जाने के बारे में विचार कर रही थी, जहाँ की उसने योजना बनाई थी। वहाँ वह शादीशुदा एवलिन होगी। उसका आदर तो होगा लेकिन उतना नहीं होगा जितना उसकी माँ का हुआ करता था। वह हालांकि 19 वर्ष की हो गई थी, फिर भी उसे अपने पिताजी की पिटाई और दुर्व्यवहार का डर लगा रहता था। वह घर में भयभीत रहती थी। उसके पिताजी उसके भाइयों हैरी और अर्नेस्ट की तरह उससे उतना प्रेम नहीं करते थे, उसे धमकाते रहते थे। उसकी रक्षा करने वाला भी कोई नहीं था। बड़ा भाई अर्नेस्ट मर चुका था। हैरी चर्च की सजावट के अपने बिजनेस में बिजी रहता था और प्राय देहात में रहता था।
प्रत्येक शनिवार को जब एवलिन को स्टोर से पेमेंट मिलता था, उसके पिताजी रात्रि को एवलिन से पैसों के लिए झगड़ा करते थे। ये एक गृह क्लेश प्रत्येक शनिवार को होता था। वो अपनी सारी मजदूरी जो प्रति सप्ताह सात शिलिंग हुआ करती थी और हेरी जितना भी हो सकता था अपने पिताजी को दे देते थे। लेकिन यहाँ परेशानी ये थी कि पिताजी उनसे पैसे ले तो लिया करते थे, लेकिन पैसे वापस उनसे नहीं निकलते थे। वो वापस पैसे उन्हें नहीं देते थे। वे कहते थे कि तुम लोग फिजूल खर्च कर दोगे, तुम्हें पता नहीं है पैसों का व्यय कैसे करना है। और अंत में अंत में कहा सुनी के पश्चात वह कुछ पैसे एवलिन को देते ताकि रविवार का खाना खरीदा जा सके। एवलिन ही बाजार से सारा समय सामान खरीद कर लाती थी और कठिन मेहनत कर घर को संभाल रही थी। एवलिन के दो छोटे भाई बहन और थे जिनका पूरा ख्याल उसे ही रखना होता था। वही उनका पूरा ध्यान रखती थी। उन्हें समय पर स्कूल भेजना, तैयार करना, समय पर खाना खिलाना, ये सब एवलिन की जिम्मेदारी थी। उसका जीवन अत्यंत कठिन जीवन था, लेकिन आज जब वह इसे छोड़ने जा रही थी, वह इससे मुक्त हो रही थी, तो वह इसे पूरी तरह से अनिश्चित जीवन नहीं मानती थी। आज उसे इस जीवन में कुछ स्वयं की इच्छा भी इसकी जुड़ी हुई जान पड़ती थी। वह फ्रैंक के साथ नया जीवन तलाशने जा रही थी। वह उसके साथ आज रात के जहाज में ब्यूनस आयर्स, जहां उसका घर था, वहां रहने के लिए जाने वाली थी। फ्रैंक एक दयालु, पौरुषयुक्त और खुले दिल वाला था। वह स्टोर में उससे मिलने आया करता था। संगीत का शौकीन था और उसे बोहेमियन गर्ल फिल्म दिखाने थिएटर में भी लेकर गया था। दोनों एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे। वह उसे मजाक में पोपंज कहता था। वह बहुत बातूनी था और उसे दूसरे देशों की कहानियां सुनाया करता था, कथाएं कहा करता था। वह पेशे से नाविक था और ब्यूनस आयर्स में रहता था और यहाँ आयरलैंड में छुट्टियां बिताने के लिए आया हुआ था। जब एवलिन के पिता को फ्रैंक के बारे में पता चला तो वे अत्यंत नाराज हो गए और एवलिन को उससे मिलने से मना कर दिया। वे नाविकों को पसंद नहीं करते थे और एक दिन उनका फ्रैंक से झगड़ा भी हो गया। उसके बाद एवलिन को फ्रैंक से छुप छुप कर मिलना पड़ता था। एवलिन खिड़की के पास बैठी अपने गोद में पड़े दो पत्रों को देख रही थी। उसने दो पत्र लिखे थे, दो चिट्ठियां लिखी थी।
एक पत्र उसने अपने पिताजी को लिखा था और दूसरा पत्र अपने भाई हैरी को लिखा था। उसके पिता अब बूढ़े हो गए थे और वह सोच रही थी कि कभी-कभी उसके पिताजी बहुत अच्छे बन जाया करते थे। वो याद कर रही है कि एक दिन जब वो बीमार पड़ी तो पिताजी ने उसे भूत की कहानी पढ़कर सुनाई, उसके लिए टोस्ट पकाए और एक बार बचपन में जब उसकी माँ जीवित थी तो वे पिकनिक मनाने के लिए हौद की पहाड़ी पर गए थे तो पिताजी ने बच्चों को हंसाने के लिए उसकी माँ का केप लगा लिया था, जो लेडीज़ केप होता है वो लगा के बच्चों को हंसाया था। शाम ढल रही थी, रात्रि का समय हो रहा था, उसका घर से जाने का समय निकला जा रहा था, लेकिन वो वहीं खिड़की के पास उन धूल भरे पर्दों के पास बैठी रही। दूर गली में उसे एक वाद्य यंत्र की आवाज़ सुनाई दी। उससे उत्पन्न संगीत ठीक वैसा ही था जो उसकी माँ की मृत्यु के दिन बाहर गली में बज रहा था। उसे बड़ा अजीब महसूस हुआ। उसे उस दिन की बातें याद आने लगी जब उसकी माँ की मृत्यु हुई थी। उसे अपनी माँ से किया गया वादा याद आ गया। उसने माँ को मृत्यु के समय वचन दिया था कि जब तक संभव हो सकेगा वह परिवार को संगठित रखेगी, परिवार के सदस्यों को एकजुट रखेगी। उसकी माँ की मृत्यु के समय भी बाहर गली में इटली के वाद्यवादक संगीत बजा रहे थे, जिस पर उसके पिताजी ने टिप्पणी की थी कि ये लोग रोज रोज यहाँ चले आते हैं और उनको बुलाकर छः पेंस देकर उन्हें वहाँ से विदा किया था, उनको झिड़क दिया था। उसे अपनी माँ की दयनीय दशा का स्मरण हो आया। वो लगातार मृत्यु के समय कह रही थी कि सुख का अंत दुख है, सुख का अंत दुख है। एवलिन अचानक भयभीत होकर खड़ी हो गई। उसे लगा कि इस दुखी अवस्था से फ्रैंक उसे बाहर निकाल सकता है। वह प्रसन्नतापूर्वक जीवन यापन करना चाहती थी। वह इस प्रकार का दुखी जीवन नहीं जीना चाहती थी। नॉर्थ वॉल स्टेशन के बंदरगाह पर भारी भीड़ के बीच फ्रैंक ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था। वहां पे अत्यधिक लोग थे, सामने जहाज दिखाई दे रहे थे। उसे अपने गाल पीले और ठंडे महसूस हुए। उसका दिमाग चक्कर खा रहा था। ऐसे लगा कि वो किसी स्वप्न की अवस्था में है।
उसने ईश्वर से मार्गदर्शन हेतु प्रार्थना की। फ्रैंक के साथ ब्यूनस आयर्स हेतु जहाज पर उसकी सीट बुक थी। वह लगातार ईश्वर से प्रार्थना कर रही थी कि वो उनका मार्गदर्शन करे, वो उसे सही दिशा दिखाए। फ्रैंक ने उसके लिए इतना कुछ किया था, वह सोच रही थी कि क्या अब पीछे हटना ठीक होगा। जहाज ने उस धुंध में एक दुखदाई सीटी बजाई। उसे लगा फ्रैंक ने उसका हाथ कसकर पकड़ा हुआ है और वह कह रहा है, आओ आओ। एवलिन ने दोनों हाथों से कसकर लोहे की रेलिंग को पकड़ लिया और उसे छोड़ने को तैयार नहीं हुई। फ्रैंक ने उसे फिर आवाज़ दी, आ जाओ, आओ। एवलिन ने मना कर दिया, नहीं नहीं, असंभव है ये, मैं नहीं आ सकती। फ्रैंक बैरियर को पार कर जहाज पर चला गया और एवलिन को लगातार बुलाता रहा, लेकिन एवलिन ने चिल्लाकर उसे चले जाने के लिए कहा। फ्रैंक फिर भी आवाज़ देता रहा। एवलिन एक निष्क्रिय, एक असहाय जानवर की तरह उसकी बात को अस्वीकार किए जा रही थी, मना किए जा रही थी। उसकी आंखों में फ्रैंक के लिए आज न तो प्यार था, न अलविदा का भाव था और ना ही स्वीकृति का कोई चिन्ह था। तो इस प्रकार हमने देखा कि उसने फ्रैंक के साथ भागने का, घर छोड़ने का अपना इरादा छोड़ दिया। आइए इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हम डील करते हैं। Where did Evelyn work and how much did she earn? Evelyn कहाँ काम करती थी और कितना पैसा कमाती थी? हमने इसमें देखा कि एवलिन एक शॉप में, एक स्टोर में काम करती थी और एक शॉप गर्ल के रूप में काम करती थी और प्रत्येक सप्ताह उसे सात शिलिंग तनख्वाह के रूप में मिलती थी। एक अन्य प्रश्न है, What did Evelyn promise to her mother? Evelyn ने अपनी माता से क्या प्रोमिस किया था, क्या वादा किया था? हमने देखा कि एवलिन ने अपनी माता से यह वादा किया था उसकी मृत्यु के समय कि वह परिवार के सदस्यों को एकजुट रखेगी, परिवार को एक साथ रखेगी और उन्हें जो घर में जो छोटे बच्चे थे उनका देख, उनकी देखभाल करेगी, उन्हें भोजन कराएगी, उन्हें नियमित स्कूल भेजेगी। ये उसने अपनी माँ से वादा किया था। एक प्रश्न है, Why was Evelyn willing to leave her father? Evelyn अपने पिता को छोड़ने के, छोड़ने के लिए क्यों तैयार थी, क्यों इच्छुक थी? हमने देखा कि एवलिन के पिताजी जो थे वो उसके ऊपर बड़ा अत्याचार करते थे, उसके साथ दुर्व्यवहार करते थे और उसकी कई बार पिटाई भी कर दिया करते थे। इससे वो भयभीत थी, वो उस दुखी जीवन से छुटकारा पाना चाहती थी और उसके ऊपर परिवार की, स्टोर की अत्यंत भारी जिम्मेदारियां आ गई थी, तो उस, उसके कारण भी वह अपने पिता को, अपने परिवार को छोड़ने को तैयार हो गई थी। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, why was Evelyn reviewing all the family objects at home very carefully? Evelyn अपने घर की सभी जो फैमिली ऑब्जेक्ट्स थे, पारिवारिक वस्तुएं थी, उनके बड़ी सावधानी से रिव्यू क्यों कर रही थी, पुनः निरीक्षण क्यों कर रही थी? हमने देखा कि एवलिन अपने दोस्त फ्रैंक के साथ में घर से भाग जाने का एवलिन ने निर्णय कर लिया था और एवलिन जो थी घर में बड़ी दयनीय स्थिति में थी। अपनी माँ की मृत्यु के बाद सारा घर संभाल रही थी। उसके पिताजी का स्वभाव भी उसके प्रति अच्छा नहीं था और लेकिन परिवार से और इस घर से उसका एक प्रकार से लगाव हो गया था और वह जो एक आकर्षण था, एक अट्रैक्शन था, वो उसको वहाँ पे वापस खींच रहा था और इसीलिए वो बार-बार उन वस्तुओं, घर का अवलोकन कर रही थी जिन्हें वह उस दिन छोड़कर जाने वाली थी। एक सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, Why did Evelyn choose at last not to elope with Frank? Evelyn अंत में फ्रैंक के साथ नहीं भागने की बात का चयन क्यों करती है, यानी अंत में वो फ्रैंक के साथ में घर से क्यों नहीं भागती है? हमने इसके अंदर देखा कि एवलिन ने एक योजना बना रखी थी कि वह फ्रैंक के साथ घर से भाग जाएगी और फ्रैंक का जो घर था ब्यूनस आयर्स में, वहाँ उसके साथ में रहने लगेगी, उससे शादी कर लेगी। लेकिन जब उसने दोनों पक्षों का रिव्यू किया, दोनों पक्षों को सोचा समझा, तो उसने देखा कि घर के प्रति उसका एक लगाव था, उसकी जिम्मेदारियां थी, उसके पिता जो थे वो वृद्ध होते जा रहे थे, उसकी स्टोर पर उसकी नौकरी के बारे में उसने सोचा, समाज में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा उसके भागने से, उसके बारे में उसने सोचा। और दूसरा जो एक महत्वपूर्ण था कि सब लोग उसके वहाँ परिचित थे और वो एक आकर्षण भी उसको रोक रहा था। और जो सबसे ज़्यादा उसको बाद में जो चीज़ रोकती है वो है उसका अपनी मृत माँ को दिया गया वचन कि वह घर के परिवार के सदस्यों को एकजुट रखेगी जहाँ तक संभव होगा। ये वचन भी उसको फ्रैंक के साथ में भागने से रोक देता है। तो वह अपने भाई बहन, अपने पिता, अपने घर, इन सब चीज़ों के प्रति उसका जो एक अटूट बंधन बंध गया था, ये सब चीज़ें आखिर में उसे रोक लेती हैं। और साथ में पारिवारिक और सामाजिक जो जिम्मेदारियां थी वो भी इसमें महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं।
एक प्रश्न बनता है, Eveline's home is full of dust, what does it symbolize? Evelyn का घर जो है वो मिट्टी से, धूल मिट्टी से भरा हुआ था, ये क्या सिंबलाइज करता है, क्या संकेत देता है? हमने अध्याय के शुरू में ही देखा था कि वह धूल भरे पर्दों के पास सिर टिकाए बैठी थी और साथ में ये भी बताया गया था कि वो प्रति सप्ताह वो डस्टिंग कर पाती थी, रोज़ाना डस्टिंग नहीं कर पाती। तो यहाँ ये जो वातावरण बनाया गया है James Joyce के द्वारा, वो उसके जीवन में जो एक कमी आ गई थी, जीवन में एक शून्यता आ गई थी, उसका प्रतीक है। एवलिन का जीवन जो था वो दुख से भरा हुआ, निराशापूर्ण जीवन था और उसके, उसके पिताजी उसके ऊपर अत्याचार करते थे, दुर्व्यवहार करते थे। तो उन्हीं सबको मिला के जो वातावरण जो लेखक ने यहाँ क्रिएट किया है वो उसी प्रकार उसी उन्हीं चीज़ों को प्रतिबिंबित करता है। शाम ढल रही है बाहर और अंदर जो है पर्दे धूल मिट्टी से भरे हुए हैं। घर को एक सप्ताह में डस्टिंग की जाती है, अंदर, अंदर जो तस्वीर है वो पीली पड़ चुकी है, हारमोनियम जो है वो टूटा हुआ है। ये सब चीज़ें जो है ये बताती है कि आयरलैंड में उस समय लोगों का जीवन इस तरह अच्छा नहीं था। और, अ, जैसे वो पादरी जो है वो वहाँ से मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया चला जाता है, या फिर जो दूसरे परिवार थे वो भी वहाँ से आयरलैंड से वापस इंग्लैंड चले जाते हैं। ये बताते हैं कि वहाँ का जीवन जो है वो अच्छा नहीं था और अच्छे जीवन के लिए लोग वहाँ से पलायन करके दूसरी जगह चले जाते थे। तो दूसरा, एवलिन जो थे वो अपने पारिवारिक और नौकरी में और घर के कामों में इतनी ज़्यादा व्यस्त थी, उसके ऊपर इतना ज़्यादा भार था नौकरी का, बच्चों की देखभाल का, कि वह अपने घर को रोज़ाना साफ़ नहीं कर पाती थी और साप्ताहिक सफाई करती थी और इन सब बोझ से वो त्रस्त थी। ये सब चीज़ें यहाँ पे तो इस प्रकार से लेखक ने इसको सिंबलाइज किया है। तो आशा है आपको ये पाठ भली भांति समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो लेसन पसंद आया है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और अभी इस चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।